नमस्ते तो आज हम पढ़ेंगे परशु प्रचातियों की बार में दिल्चास्प तत्या हमारी प्रिथ्वी पर दस लाग से भी ज्यादा जानवरों की प्रचातियों जाने जाते हैं तो पहले हम देखेंगे मरीन आनिमल्स यानी समद्री जानवर तो जिस जड़े अपरानी के बार में हम पहले पढ़ने वाले है उसका नाम है जैली फिश जैली फिश समंद्रों में पाई जाते है और आप सबने उनके बार में पहले सुनाई होगा बड़ कि आपको यह पता था कि जैली फिश का एक ऐसा प्रकार है जो मौत को धोका देने में सक्षम रहे है आप देखेंगे वह यह कैसे कर पाता है जैली फिश के दो आवस्ता माने जाता है और दूसरा मौबाइल मेडियोसा अवस्ता जो कुछ ऐसे दिखता है अब यह माना जाता है कि तरनाव के समय जैली फिश अपने दोनों आवस्ता के बीच में यात्रा कर सकता है अगर इंसानों से तूलना की तो ये कुछ इस प्रकार हुआ कि एक मनुश्य अपने बुढ़ापन और बच्पन के बीच में यात्र कर रहा है इस प्रकार वो सेकड़ों सालों तक जिन्दा रह सकता है और मौत को धोका देने में सक्ष्य मुराए आगे देखेंगे हम डॉल्फिन्स इस हसते खेलते उचलते हैं जानवर को तो आप सबने पहले देखा ही होगा या तो अक्वेरियम्स में या फिर वाटर शोज में ये माना जाता है कि बाकी पशों के तूलना में डॉल्फिन्स बहुत बुद्धिमान माने जाते हैं मनुश्यों के अगर हम बात करें तो हम एक दूसरे के साथ बात कर सकते हैं ये हमारी बुद्धिमानी का एक बहुत बड़ा निशाना है डॉल्फिन्स में एक प्रकार है जिने हम वाइल डॉल्फिन्स बुलाते हैं ये डॉल्फिन्स भी एक दूसरे को नाम से पुकाते हैं दिखा जाए तो ये भी उनकी बुद्धिमानी का काफी बड़ा निशाना है समुद्री जानवरों में जो हम आखरी प्रकार पढ़ेंगे उसका नाम है वेल समुद्री जानवरों में से ये सबसे बड़ा अला जानवर होता है जिस वेल की आप फोटो देख सकते हैं उसका नाम है किलर वेल या फिर और का ये एक अकिला प्रकार है जो मनुश्यों का शिकार करता है बर क्या आप ये जानते थे कि किलर वेल असल में एक वेल होता ही नहीं वो एक डॉल्फिन का प्रकार माना जाता है वेल्स के बार में एक और दिल्चस्प तत्या है कि इतने बड़े होने के बावजूद वो समुद्र के छोटे प्राणी पे ही शिकार करते हैं जैसे श्रिम्प्स या फिर प्रॉंज आगे हम बात करेंगे लैन आइनिमल्स के यानी जमीन पर रहने वाले चांवाद आगे हम देखेंगे पोला बेस यानी दुरूव्य भालू पोला बेस प्रित्वी के आर्क्टिक रीजन यानी नौद पोल के अलाके में पाए जाते हैं वहागा तापमान मैनिस पचास दिग्री सेल्सियस तक रहता है बट वो इस कठिन परिस्तित्यों में जापे कोई मनुष्य नहीं जी सकता ये भालू आराम से जी सकते हैं क्योंकि उनके तुचा के नीचे तस सेंटिमीडर का रोना होता है ये इन भालू को इतनी कर्माहाट देता है कि वो इन कठिन ठंड में भी जी सके पोला बैस के बार में एक और दिल्चस्प चत्वा है कि अगर मैंने बोला कि एक पोला बैस की कलपना करो तो सबसे पहले कोई एक सफेद भालू की कलपना करेगा बट असल में जो Polar arrest की खाल होती है वो काले रंकी होती है जो आप इस फोटो में भी देख सकते हो यहाँ पर और यहाँ पर तो शायद आपके मन में ये सवाल आ रहोगा कि पुला पे सफेद क्यों दिखते है वास्तव में उनका जो फॉर होता है वो काफी घना और सफेद होता है जिसके वज़े से वो दूर से सफेद नजर आता है आगे बात करेंगे सपाइडर्स की यानि मुखडियों की ये खौपनाग जानवर पृत्वी पर अन्टार्प्टिका छोड़ कर बाकी छे महाद विवो पर पाया जाता है क्या आपको पता था कि इसका जो रेशम होता है बले ही मनुश्य की एक बाल से भी पतला हो बट मस्बूती में ये इस पाच से पाच गुना मस्बूत है बलकि ये कहा जाता है कि अगर इसका दस सेंटिमीटर मोटा रेशम का एक धागा लिया तो उसमें इतनी ताकत है कि वो एक उड़ते हुए हवाई जहास को भी रोख सकता है कहा जाता है कि प्रित्वी के सारे जेवित प्राणियों में भले ही वो जानवर हो या पेड़ पौदे उनमें विकास नजर आता है ये भी कहते है कि मनुश्य का विकास बंदर से ही हुआ है आव अभी जानवर हो में विकास के दो विप्रीत उदाहरण देखें मैं जिस पहले उदारण की बात करने वाला हूँ उसका नाम है टेक्सिस ब्लाइंड सालमेंडर सालमेंडर एक अमफिबियन यानि उभाई चर्ट का प्रकार है जो कुछ इस प्रकार दिखता है ये वहाँ पे पाया जाता है जहाँ पे पानी की उपलब्दी हो टेक्सिस ब्लाइंड सालमेंडर टेक्सिस के हेस काउंटी के गुफाव में पाया जाता है और सेकड़ों सालों के विकास के बाद आज वो कुछ ऐसे दिखता है इसके वाचे यह है कि उन गुफाव में पानी तो था बट वो इतना अंदर रहता था कि वहाँ पे कोई रौश्नी नहीं आती थी और क्योंकि कोई रौश्नी नहीं थी उसको धिश्टी की जरूरत नहीं पड़ी और फिर अभी उसके आखे ही नहीं होते और यहीं नहीं क्योंकि उसके जो त्वचा है उसको पिग्मिंट्स की जरूरत नहीं पड़ी अभी उसकी त्वचा एक पारदर्शी सफेद रंग दिखाई देता है मैं जिस दूसरी उधारण की बात करने जा रहा हूँ उसका नाम है टार्डिग्रेट्स टार्डिग्रेट्स एक माइक्रोगानिजिम यानि सुक्षम जीव का प्रकार है ऐसे बोरा जाता है कि ये टार्डिग्रेट्स उबलते वे पानी और ठोस बर्थ तक में जी पाते हैं और यहीं नहीं ये एक अकेले जाती है जो अंतरिक्ष में भी पाई गई है यह भी कहा जाता है कि टार्डिग्रेट्स 10 साल तक रेगिस्तान में पानी के एक बूंद की बगयर जी पाते हैं टार्डिग्रेट्स एक इतनी मजबूत जाती है कि इसको अभी तक विकास की ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं पड़ी ऐसे बोला जाता है कि वो डाइनसौस के काल से पहले इस प्रित्वी पर पाए जाते थे और आज तक पाए जाते है टार्डी क्रेट्स असल में कुछ ऐसे दिखते हैं मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से काफी सीखने को मिला और मज़ा भी आया होगा साथों शुरू होन बाजियां असी होकम देयक्केयां सानु होना जना जानी बल्लिये थोक के जो लेंदे जैटनी ओए जिन्दाबाद रैन बिल्लो यारियां जिन्ना करें